हलो स्टूडन्स, मैं सेल्फ मेगनामिस, मैं आज आपको स्टैंडर्ड सेवेंड की जहा चाह वहा रहा ये कहानी बताने वाली है, इसके रचेता है अनुराधा मोहिन बच्चों इस कहानी में बताया गया है कि यहाँ पे एक्ता का महत्व संगर्टन एवं श्रमदान का महत्व समझाया है, इस कहानी में साथी असंभव कारे को संभव करने की प्रेणा भी दी है, लेकिन यहाँ पे इस बड़ों का कारे नहीं है, तो यहाँ पे बच्चों का कार उनकी साहता से गाव की प्रगति कैसी होती हैं। कआनी क्या है यह सभा गाव की पाथशाला की गंटी बजी यह सबा यन पाटशाला याने स्कूल की घंटी बज़े दुआदार बरसात हो रही थी अभी क्या है बरसात का मुसल तो चली रहा है दुआदार याने बहुत बरसात हो रही थी बरसा के कारण प्रार्थना मैदान पर नो होकर कख्षा में संपन हुई प्रार्थना जब हमारे स्कुल में बारिश होती है तो हमारी जो प्रेयर होती ही जो प्रार्थना थी वह कहाँ पे हर एक क्लास में होती है पैसे ही ए सबा के यहाँ भी प्राधना जो थी मैदान में न होते हुए वो संपन्न काहँ भी हर एक के लास में याने कक्षा में उपस्तित लेते हुए गुरुजी ने देखा के आज कक्षा में बहुत कम विद्यार्थी है क्यों थे क्योंकि दुआदार याने बहुत भरसात होई थी आज इतने विद्यार्थी हो कि उपस्तिती रहने के कारण क्या है याने जब तीचर जो याने शिक्षक जो प्लास में आहे तो बच्चों को देखा तो अनोपस्तिती याने अपसंटी बहुत थी बच्चों में तो शिक्षक भी बोलने लगे कि आज बच्चों की अपसंटी इतनी कम क्यों है उन्होंने विद्यार्थियों से पूछा वही नाला गुरी जी सब ने यह स्वर में उत्तर दिया वही नाला याने गाव के उस तरफ स्कूल होगी और बीची में क्या है नाला है बहुत बड़ा और सब बच्चों ने क्या दिया वही नाला गुरी जी ए सबा गाव के ठीक बीच से एक नाला बहता था देखो मैंने बोला रहा ए सबा गाव याने ए सबा जो गाव है उसके बीचों बीच एक नाला बहता था गाव की बस्ती नाले के एक तरफ थी पाठशाला और खेत दुसरी तरफ याने बस्ती एक साइड में थी और दुसरी साइड में क्या था पाठशाला और खेत यानि लोगों के खेट जो थे खेट खलियान वो दूसरी तरफ और पाट शरा भी उसी तरफ थी और बीच में क्या था नाला था बच्चे भी एक स्वर में ही बोलने लगे बरसत के दिनों में नाले में कई बार चार से पाच फिट तक पानी भर जाता था देखो बच्चों याने चार पाच फिट याने बच्चे क्या हो जाएंगे नाला पार नहीं कर सकते बड़े पुज़ोर्थों किसी तरह अपने गाय बैलों के साथ नाला पार कर खेतों में चले आते हैं पाच शाला आने के लिए नाला लांगना विद्धार थियों के लिए असंबव है अब्वियसली नाला जो था वो बहुत बड़ा था और उसको पार करना थे वो अपने बैल गाय के साथ वो आराम से नाला पार कर सकते थे जब जब चोरों की बारिस होती उस दिन कक्षा में विद्धार थे उनकी उपस्तिती पर असर पड़ता उनकी उपस्तिती पर असर पड़ता याने वो क्या है बहुत से बच्चे पाच शाला नहीं आ पाते थे अनेक बार विद्धार थी पूरे सप्ता पाच शाला नहीं जा पाते थे इसके चलते गाउं में बरसात नाले में भरा पानी पाच शाला से छुट्टी ए सबा की यही कहानी यह गीत गाउं में प्रचरित हो गए थे क्या हो गया यही कहानी क्या हो गया था बच्चे भी गाना गाने लगे थे कि इसके चलते गाउं में बरसात नाले में भरा पानी पाच शाला से छुट्टी यही कहानी नाले में भरा पानी पाटशाला से चुट्टी क्या है नाले में क्या हो जाता था पानी भर जाता था और पाटशाला को क्या चुट्टी मिलती थी और एही गीत प्रचलित हो गया था उस गाओं में पाचशालाय में अनौपस्तिति का विद्धार्तियों की पढ़ाय पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता था। जैसे की पाट शाला में बच्चों की क्या ती अनौन पस्तिति यानि에 अंप्षें की बहुत कम रहती थी बारिश की वजह से इसलिए क्या ओ जाता था बच्चों की जो पढ़ाई थी वो पीछे रहने लगी थी धीरे धीरे पीछे बच्चों को कुछ समझ में आता था कि स्कूल में क्या पढ़ा गया है क्या नहीं पढ़ा गया है अगर बच्चे एक एक वीक याने एक एक हपता जो घर पे रहेंगे तो ये तो समझ में नहीं आएगा कि टीचर ने हमें क्या सिखाया क्या नहीं यही ये सबा गाव के बच्चों के साथ दी होता था अच्छी श्रेनी लेने वाले विद्यात थी भी वार्षिक परिष्था में पीछे हो जाते थे बारिशिक परिश्याने फाइनल अच्छी श्रेनी याने अच्छे गून अच्छे मार्स लाने वाले जो बच्चे थे वो फाइनल एक्जाम में भी क्या हो जाते थे पीछे हो जाते थे रीजन था सबसे में वो बड़ा नाला जो बारिश में फुल हो जाता था सब परिशान थे पर क्या करते मार्ग असंभव था अभी बच्चे और उनके माबाप सब क्या थे उस नाले से बहुत परिशान हो गए थे लेकिन क्या है असंभव में मुल शब्द संभव होता है असंभव में मुल शब्द क्या है संभव यहाँ पर बोला गया है कि क्या कर सकते कोई मारग नहीं असंभवे सब लेकिन असंभव का मुल्चब्द है संभव यानि हो सकता है यगिर अगर कोशिश किये करे तो नहीं करे तो कुछ नहीं होगा लेकिन कोशिश करोगे तो हर एक बात संबव है यदि संबवना एक दीन एकायक काम कर गई हुआ यहकी उस दिन भारी वर्षा के कारे ए सबां के अधिकांश विद्यार्थी पाट्शाला नहीं जा पाए देखो बहुत सारे विद्यार्थी जो थे ए सभा के गाव के वो जो है वो स्कुल चान नहीं पाए थे ठीके याने क्यों रिजन था वो बड़ा नाला सो दोपर बाद बरसा थोड़ी रुखने पर चोपाल में बरगत के पेड के नीचे चबुतरे पर बैठे वे आपस में बात्चित करने लगे अभी क्या हो गया था चोपाल याने एक बड़ा सा पेड उसके नीचे जो था वो सिमेंट का जो वरंड़ा बोलते न वो बनाया हुआ था और वहाँ पे सब बच्चे जो थे दोपेर में आके बैठ गे बात्चित करने के लिए ठीक है बात्चित करने के बाद आपस में बात्चित करने कर रहे थे तभी तुशार ने कहा अरे इस बरगत के पेड में भूत है अचानक से तुशार बोला सब जो स्टूटन्ट्स थे जो स्कूल नहीं जा पाये थे वो सब दोपेर को बैठे एक बरगत के पेड के लिए बन्यांट्री के पीट नीचे और वही अचानर तुशा क्या बोलता है इस पेड़ के पेड़ पर क्या है बूत यहाँ क्यों पेठे हो बूत बूत सब कोरी कलपना है बक्वा से क्या हम में से किसी ने बूत देखा है सब केवल मनघड़त बाते हैं जुई ने कहकर बास्चीत आगे बढ़ाई जुही बोली कि भूत्वुत जो है न वो सरक मनगड़त कहानिया है बाते है ऐसा कुछ भी नहीं होता है यहां बोलके जुही ने बाची जो है आगे बढ़ाई आज एक और अनुपस्तिति याने अपसेंटी लग गई मेरी अब तक 14 अनुपस्तितिया हो चुकी है बरसत में उजवला ने परेशानी भरे स्वर में कहा अभी क्या है उजवला जुही तुशार ऐसे कुछ बहुत से फ्रेंट्स थे वो अच्छानक से वहाँ पे एक दोपेर में बरसत कम हुई और वो आके बैठे तुशार बोलता ह यहाँ पे क्या है इस पेड़ के नीचे भूत है जुही बोलती है सब बखवास है ऐसे बोलके जुही ने बाच्चित आगे बढ़ाए और बोली कि मेरी कुल मिला के 14 चुट्टी हो गई इस कुल की रिजन सिर्थ था वो बढ़ा नाला आगे का लेशन में आगे के लेक्चर में सिकांगी